नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आप सभी का स्वागत आपके खुद के यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है ChachakeFacts. मैं नितिन हूँ, कहानियां सुनाता हूँ। कभी फैक्ट्स, कभी ईश्वर से जुड़े चमत्कार, कभी रोचक पुरानी कथाएं और कभी ये जो आज है तीसरी शक्ति के प्रकोप, कहानी के माध्यम से समझाता बताता हूँ। अगर आपके पास कोई ऐसा एक्सपीरियंस है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मैसेज करिएगा मुझे। जो आज का अनुभव है ये इसका फर्स्ट पार्ट मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में रखा है, एक बार देख लीजिएगा। उसमें पंकज और अनुराग दोनों ने मिलके एक ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज करने का काम शुरू करा जिसका इन्हें एक्सपीरियंस ना के बराबर था। वो कहते हैं जिसका काम वो ही कर पाए तो ज़्यादा बेहतर है, दूसरा ट्राई तो करता है लेकिन सक्सेस रेट बहुत कम होता है, क्योंकि जिसको अनुभव है अपनी फील्ड का वो उसका मास्टर बनता। लेकिन एकदम से किसी और के काम को देखकर आप अपना काम रोककर वो काम नया शुरू कर दो तो ठीक है, कभी-कभी सफलता मिलती भी है और कभी एक बार सफलता मिलने के बाद ऐसा अनुभव मिलता है जो इनके साथ हुआ। अभी फिलहाल चैनल का इंट्रो, उसके बाद आकर शुरू करता हूं। कहीं मत जाना, पूरी कहानी सुनना। हर हर महादेव। कहानी शुरू करने से पहले आपका ध्यान मैं ये बहुत सारे बटन्स जो लगे हैं उस तरफ लाना चाहता हूं। हमने लाइक लगवा रखा है, शेयर लगवा रखा है, कमेंट लगवा रखा है और सबसे बड़ा बटन हमने सब्सक्राइब भी रखवा रखा है। अगर आपका मन है कहानियां सुनने देखने में आपको आनंद आता है, काम करते वक्त आप थोड़ा नया कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो इस सब्सक्राइब का बटन है इसे दबा लेना, फिर बेल आइकन दबा लेना, फिर ऑल को दबा लेना। जब इतना सब दबा लो तो इधर लाइक पे भी देख लेना। अगर आपको उचित लगता है कि चलो लाइक कर देते हैं, क्योंकि आपके एक लाइक से ऐसा लगता है होए हमने तो मतलब दुनिया जीत ली, और नहीं करते हो तो फिर ऐसा लगता है कि नहीं जीती। पंकज अनुराग, थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि कहानी हमने कहां पर छोड़ी थी। पंकज एक ऐसे परिवार का बच्चा है जिसके अंदर ये लोग हनुमान भक्त हैं और हनुमान जी पर इस तरह भरोसा करते हैं। इनके दादाजी का ये कहना है कि वो हनुमान जी से हिमाचल में एक बार मिल चुके हैं, साक्षात मिल चुके हैं। और क्योंकि वो बाबा के भगत थे, लोगों ने इसी वजह से ये मान लिया कि नहीं हनुमान जी से मिलना पॉसिबल तो है नहीं। बहुत से लोगों ने कहा किससे कहानियों में होते हैं, भगवान असली में नहीं होते, लेकिन जिनकी श्रद्धा होती है ना उन्हें भगवान दर्शन देते हैं। ऐसे लोगों से मैं मिला भी हूँ और उनमें एक अलग ही ऊर्जा होती है जो, देखिए पहली चीज़ मैं क्लियर कर दूं, हनुमान जी की सिद्धि हर किसी के बस की बात नहीं होती और आप सक्षम हैं, आप कर सकते हैं और आप हनुमान जी के मंदिर भी जाते हो, उन पर भरोसा भी बहुत करते हो, राम नाम बहुत लेते हो, लेकिन जब सिद्धि वाली बात आती है तो वहां पर जो बीच बीच में प्रॉब्लम्स आती हैं उसे फेस आउट करना हर किसी के बस की बात नहीं हो पाती है। कोशिश बहुत लोग करते हैं, लेकिन हाँ बारह से सत्रह दिन के बीच के समय में ही वो वापस आते हैं। और ये कोई कर्ण पिशाचिनी की सिद्धि नहीं है कि अगर आप वापस मुड़े तो आपके साथ दुर्घटना और भूत प्रेत दिखना और घर में उथल पुथल होना शुरू हो जाएगा। नहीं, आपने कोशिश करी सिद्धि करने की, नहीं हो पाई तो ऐसा नहीं कि हनुमान जी आप पर नाराज हो जाएंगे, गुस्सा हो जाएंगे। भगवान है वो तो कभी गुस्सा होते ही नहीं। और सबसे चंचल, सबसे प्यारे, सबसे बलशाली और भूत प्रेतों को एक सेकंड में नानी याद दिलाने वाले ईश्वर हैं हनुमान जी। और बहुत लोगों के मेरे पास कमेंट आए हैं, माफ़ी चाहूँगा, कहानी से हटकर उसका जवाब दे रहा हूँ कि नितिन आ, मतलब कि हम हिंदू नहीं हैं, कुछ ऐसा उनका था, क्या हम हनुमान चालीसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो। आप मन मन में पढ़ लो, सिर्फ अपने सामने किताब रखकर पन्ने पलटते रहोगे ना तो भी हनुमान जी की कृपा हो जाएगी। आप कोई और धर्म के हैं, घर में आप पूजा पाठ नहीं कर सकते, तस्वीर नहीं रख सकते, मूर्ति नहीं रख सकते, मैंने सब मान लिया, मन में रख सकते हो। आप दिल में हनुमान जी को जगह दो, दुनिया में जगह आपको मिलेगी। होता क्या है कि इनके यहाँ ऐसा पंकज ने सुना है अपने पिता से भी और दादाजी ने भी कुछ बातें बताई हैं कि हिमाचल में एक बार इनके दादाजी का भी काम कुछ ऐसे ही था, आर्किटेक्ट वाला, लेकिन उस लेवल का नहीं था। घर बनवाने में मदद करते थे। और इनका ये कहना है कि जब मैंने अपने लिए एक छोटा सा मकान इन्होंने हिमाचल में बनाया था, उसमें सारा काम दादाजी ने खुद अपने हाथों से किया है। उनके मित्र थे, वो थे, और उन्होंने एक हनुमान जी का कमरा बनाया था। और इनका ये कहना है कि जब भी मैं मतलब आरती करके वहाँ से जाता था तो अगले दिन वापस आता था, तब तक वो दिया जलता रहता था, मतलब वो दिया ऑन रहता था। पॉसिबल नहीं है, जितना दिया बाती होता है उस हिसाब से पॉसिबल नहीं है कि 24 घंटे वो दिया जले। लेकिन इनके साथ जब ये 3-4 बार हो गया तो इन्होंने वहाँ पर हनुमान जी की मूर्ति को रखकर सिद्धि करी, ठीक है। और जो सिद्धि होती है जितने वक्त की होती है और जैसे होती है, उन्होंने प्रॉपर तरीके से करा। कहते हैं कि उनके दादाजी को देखकर ऐसे लग रहा था जैसे किसी ने इन पर पूरा कलर पेंट कर दिया है। जो हमारा नॉर्मल कलर होता है, उनके दादाजी का वो कलर था ही नहीं। सिर से लेकर पैर तक वो ऐसा लग रहा था कि उनमें ऐसी ऊर्जा भर रही है, नसें दिख रही हैं, जैसे हम बॉडी बिल्डर्स देखें आपने, जब वो बॉडी बिल्डिंग करते हैं और उसके बाद वो थोड़ा मतलब स्टेज पे आने से पहले अपने शरीर को पंप करते हैं ना, बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनकी मसल्स वगैरह दिखने लग जाती हैं, नसें दिखने लग जाती हैं। ऐसे इनके दादाजी के साथ हुआ था। और ये कोई बॉडी बिल्डर नहीं थे, ये साधारण थे, लेकिन इनकी ऊर्जा इतनी ज़बरदस्त थी। और इन्होंने हाथों से अपने मतलब खुद एक गदा तैयार करी थी। उस गदा को एक तरह से सांचे में करा के इन्होंने मजबूत तरीके से उसे, जैसे सीमेंट होता है, बदरपुर वगैरह सब मिलवाकर ऐसी कुछ बनवाई।
और उस गदा को ये आज भी अपने घर में रखते हैं। उसी के ऊपर इन्होंने मंदिर बनाया है और उसमें एक छोटी चांदी की गदा रखते हैं। जैसा जो इन्होंने मुझे मैसेज किया, मैं किसी भी बात पर कोई डाउट ना करते हुए आपको कहानी बता रहा हूँ। वो अलग बात है, बहुत से लोग कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं होता, तो ना होने वालों के लिए तो भैया ये डिसलाइक का बटन भी उधर ही लगा हुआ है, लाइक के बराबर वाला। मैं यहाँ कोई किसी की कहानी को सच साबित करने के लिए नहीं बैठा, उनकी कहानी ऑलरेडी सच है, ये मानकर ही अपलोड करता हूँ। और हो सकता है कि मुझसे बेहतर सुनाने वाले हों, लेकिन मैं सिर्फ वो बताता हूँ जो मुझे बताया जाता है। अपनी तरफ से मिर्च मसाले आम में से और इसमें से और मिर्च में से, ये सब नहीं होता मेरे से। और मुझे किसी ने कमेंट किया था, नितिन आप कुछ वैसा सुनाओ जैसा चल रहा है मार्केट में, दस बारह मिनट में कहानी ख़त्म करो, तभी तुम्हारे को लोग सुनेंगे, वरना तुम बाकियों के सामने एग्जिस्ट नहीं करते हो। हाँ, मैं बड़े लोग हैं वो सब, भैया मैं कहाँ एग्जिस्ट करता हूँ, मेरी कोई वैल्यू है ही नहीं। मैं तो एक साधारण सा इंसान हूँ जो बड़ा कंटेंट क्रिएटर नहीं हूँ मैं, मुझे कोई नहीं जानता पहचानता, ठीक है मैं मानता हूँ, लेकिन कहानी आई और वो बताई, इसमें मैं किससे क्या बहस कर रहा हूँ भाई, मेरे से नहीं हो पाएगा, क्योंकि अपने बराबर से आपको कंपटीशन करना चाहिए। मैं तो किसी के बराबर का हूँ ही नहीं, मैं सबसे छोटा हूँ और कोई पसंद नहीं करता, बट फिर भी आके कहानी सुनाता हूँ। होता क्या है कि इनके घर पर हनुमान जी का आशीर्वाद है, ऐसा पंकज को भी पता है। इनके घर में कोई टोटका नहीं हो सकता, भूत प्रेत आत्मा का हिसाब किताब नहीं हो सकता और कोई कील बांधने की जरूरत नहीं है इन्हें। होता है ना कि हमारे घर में इसलिए प्रेत आत्मा नहीं आ सकती, कोई हम पर टोटका नहीं कर सकता, क्योंकि हमने कीला बंधवा रखा है। इनके यहाँ कोई कीला नहीं बंधवा रखा। और एक बार इनकी मम्मा में और इनकी ताई में बहस हो गई थी। इनकी ताई जी ने बहुत बड़े बोल बोल दिए थे और पूरे घर को उलट पुलट कर दूंगी, और वो थोड़ा टोना टोटके में रहती हैं। तो इनकी मम्मा ने साफ साफ बोल दिया था कि तुम सिर से लेके पैर तक का जोर लगा लेना, घर के कपड़े चाहिए वो ले जाना, मिट्टी ले जाना, बाल ले जाना, और फिर भी तुम पे कुछ हो जाए ना तो हम हनुमान जी की जो गदा है घर के बाहर कर देंगे और तुम्हें स्थान देंगे मंदिर में, लगाएंगे तुम्हारी तस्वीर और तुम्हारे प्रेत की और तुम्हारे तांत्रिक की। उन पर कुछ हुआ ना, ये होता है ईश्वर पर भरोसा। और कभी हमें किसी से इस तरह का बहसबाजी नहीं करना चाहिए, मैंने कई बार बोला है। पंकज ने अपने घर में ये सारी बातें बताई तो घर वालों ने कहा कि एक बार अपने दोस्त को हमारे घर लेकर आ। उसने कहा लेकिन हमारे जाने का प्लान तो बताओ, हमें परसों निकलना है। इनके पिता ने कहा कि एक काम कर, तुम्हें परसों जाना है, कहीं भी घूमने जाओ, जहां मन करता है, जहां वो लड़का कहता है ना वहां जा, लेकिन पंकज कल है मंगलवार, अपने दोस्त को घर बुला। और इनके यहाँ दोनों टाइम पे बहुत ज़बरदस्त आरती होती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्होंने हनुमान चालीसा पढ़ी और प्रसाद बांट दिया, ऐसा कुछ नहीं है। इनके तकरीबन एक सवा घंटे की आरती होती है और बहुत ज़बरदस्त तरीके से होती है। पूरा घर और आसपास के लोग आकर खड़े हो जाते हैं, इतनी ज़बरदस्त पूजा होती है। मतलब आवाज़ बाहर अगर खड़े होकर सुनोगे तो कोई ऐसा लगेगा जैसे प्राचीन हनुमान मंदिर है, उसमें घंटे बज रहे हैं, ढोल नगाड़े बज रहे हैं, ऐसा कुछ सुनाई देता है बाहर, और अंदर कोई नहीं होता इस तरह का हिसाब किताब। लेकिन बाहर महसूस होता है और बाहर आवाज़ आती है जैसे सौ दो सौ लोग हों, लेकिन अंदर सिर्फ घर के लोग होते हैं। ये एक अजीब और कमाल का चमत्कार है लोगों के साथ। पंकज ने कहा कि ठीक है, मैं अनुराग को बोल देता हूँ। उसने अनुराग को फ़ोन करा और कहा कि कल तू मेरे घर आ सकता है। अनुराग ने समय पूछा कि किस समय आना है और तेरे घर क्यों आना है, क्या हुआ, सब ठीक है? उसने कहा सुबह भाई करीब आठ बजे आ जा। भाई इतनी सुबह क्यों आना है, बताएगा? कह रहा नहीं नहीं देख, हमारे घर में कल पूजा रखवाई है हमने, क्योंकि हमारा काम बहुत अच्छा चला है, हमने जो सोचा था उससे ज़्यादा हमें प्रॉफिट हुआ है, तो बस हम घर में पूजा पाठ हो रही है इसलिए तुझे इनवाइट कर रहे हैं। तो उसने कहा कि सिर्फ मुझे, मेरे परिवार को? उसने कहा अरे परिवार आएगा तो और अच्छी बात है, लेकिन तेरा आना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम दोनों ने काम शुरू किया है ना। उसने घर में किसी को भी नहीं बताई और इसने हाँ कर दिया कि ठीक है कल सुबह मैं आऊँगा। इन्होंने जो बात सब करी है अपने घर में, जैसे मैंने बताया कि किसी को नहीं बताई, तकरीबन बारह एक बजे ये पंकज का नाम लेकर कुछ बोलने लग गया, नींद में था। इनके पापा सुन रहे थे कि शायद हो सकता है किसी से फ़ोन पे बात कर रहा है, लेकिन उसने फिर अजीब अजीब बात बोलनी शुरू करी कि तेरे को खा जाऊंगा, तुझे चबाना शुरू कर दूंगा, तेरे घर को खा जाऊंगा, और किसी औरत का नाम लेकर बोला कि मैं उसके साथ हूं। इनके पापा आए, कमरा दरवाज़ा खोल कर देखते हैं, पूछते हैं कि क्या बोल रहा है, क्या बड़बड़ा रहा है। उसने कहा तू बाहर चला जा, तू बाहर चला जा, मैं पंकज से बात कर रहा हूं। पंकज से बात कर रहा है, यहां पंकज कहाँ दिख रहा है तेरे को? फिर इसने दोबारा से अपने पापा को बोला कि बाहर चला जा अभी। माँ आती हैं और वो कहती हैं कि भैया बच्चे बड़े हो गए हैं, अब ये सब सुनने की आदत डाल लेते हैं। उन्होंने कहा लेकिन हमारा बच्चा ऐसा तो है नहीं, इसको देखा है इसकी शक्ल कैसी हो रही है और आंखें कितनी लाल हो रही हैं इसकी, अरे नींद आ रही होगी इस वजह से लाल हो रही है, थक गया है, आप चलो। यहाँ थोड़ा सा दो चार मिनट अपने बच्चे के साथ बिताते हैं ना, पता पड़ जाती है इस पर क्या चल रहा है। खैर एकदम से किसी के भी दिमाग में भूत प्रेत आत्मा नहीं आता। सुबह हुई, उस दोस्त ने फ़ोन करा, इसने कहा हाँ मैं घर से बस चलने वाला हूँ और मैं आता हूँ। इसने कुछ नहीं करा जी। मम्मी ने पूछा कि उसका फ़ोन कल भी आया था, अब भी आया है, तुम्हारा कहीं जाने का था, क्या हो क्या रहा है बता तो सही। अरे वो घर पे कोई पूजा पाठ कर रहा है, उसमें बुला रहा है, मैं तो नहीं जा रहा, ना मेरा मन है। पापा ने कहा कि अगर पूजा पाठ हो रही है, एक काम की अच्छी शुरुआत हुई है, तो बेटा तुझे जाना चाहिए। अरे बुलाया उसने तुम सबको है, तुम सब जाओ, मैं नहीं जा रहा। माँ ने कहा कि एक काम कर, मैं फटाफट से तैयार होकर आती हूँ, तू और मैं चलेंगे। अरे मुझे नहीं जाना जब तेरी समझ नहीं आ रही है। अब ये माँ सुनकर इस तरह से रसोई में आई, अपने आंसू पोंछते हुए कहती हैं कि ये वक्त नहीं देखना था हमें, ये किस तरह से बात कर रहा है। चार पैसे आते के साथ ही इसका हमारे लिए एटीट्यूड कितना बदल गया।
पिता को बात ना थोड़ी सी अजीब लग रही थी कि जिस जब ये बोलता है ना तो जैसे हम बात कर रहे हैं, हमारे होठ हिल रहे हैं, इस तरह से इसके चेहरे पर इतनी मूवमेंट होती नहीं है, लेकिन आवाज़ आती है, जैसे कि मुंह खुला हुआ है और आवाज़ आ रही है। माँ ने कहा कि आप कहना क्या चाह रहे हो? हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन उन लोगों को शायद पता है कि इस पर कोई हवा है, इसीलिए वो पूजा पाठ में इसे बुला रहे हैं। और तुम्हें पता है कि इन्होंने जाने का भी प्लान मेहंदीपुर बालाजी बनाया था। हमारे बेटे पर कोई प्रेत का साया है, अनुराग ठीक नहीं है। एक काम करते हैं, तुम मैं अनुराग तीनों चलेंगे उनके घर, देखें तो सही कि कैसी पूजा होती है, और उन्होंने क्या पता किसी भगत को बुला रखा हो और वो हमारे बच्चे के लिए ठीक करना चाह रहे हो। आप ठीक कहते हो, जाओ फटाफट से तैयार हो जाओ। ये सब कुछ सुन लिया अनुराग ने कि मुझे ले जाएंगे और अगर ज़्यादा आनाकानी करेंगे तो हो सकता है किसी भगत को ये घर पर ले आए, इसलिए चुपचाप जाना चाहिए। माँ नहाने गई थी, पिता बाहर वाले कमरे में बैठे कुछ अखबार पढ़ रहे थे। ये रसोई में छुपते हुए गया, लेकिन पिता की नज़र पड़ गई। इसने रसोई में से हर बर्तन में से जो जो दाल चावल वाले थे उसमें से कुछ पाँच छः चीज़ें ले ली, थोड़ी थोड़ी सी, जैसे राजमा ले लिया, थोड़ा सा चने ले लिए, थोड़े से छोले ले लिए, इस तरह के पाँच छः चीज़ें ले ली। पापा ने पूछा कि बेटा कुछ चाहिए था? तो अपने हाथों को इस तरह से छुपा के, नहीं नहीं कुछ नहीं चाहिए था, मैं बस जा रहा हूँ, मैं कपड़े बदल कर चल रहा हूँ। पिता ने कहा कि नहा तो लेता, पूजा पाठ में जा रहे हैं। उसने कहा कि हाँ बस ठीक है, मुझे ले जाना हो तो ऐसे ले जाओ। इसके पिता ने वैसे ये चीज़ें देख ली थी, रसोई में इसने कुछ बर्तनों में से कुछ चीज़ें ली हैं थोड़ी थोड़ी सी। वो अपने कमरे में गया और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। इनकी मम्मा तैयार होकर आई तो कहती है कि अनुराग तैयार नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें एक बात बताऊं, बिना घबराए एक बात सुनना ध्यान से, इस पर कोई हवा है और सौ परसेंट बोल सकता हूं कि कोई प्रेत गतिविधि हमारे बच्चे के साथ हो रही है। आप इतने यकीन से कैसे कह सकते हो? कह रहे क्योंकि ये जो इसने चीज़ें इकट्ठी करी है ना, इसने क्या करा है, जब तुम नहाने गई थी और तैयार हो रही थी तब इसने रसोई में से कुछ कुछ दाल कुछ चावल इस तरह से लिया है। तो ये क्या करेगा उसका, मैं वही देखना चाहता हूँ और उन लोगों से जाकर पूछना चाहता हूँ कि ये जो कर रहा है ये क्या है। लेकिन ये साधारण तो नहीं है, इसमें इतनी जल्दी परिवर्तन आ रहा है और धीरे धीरे भयानक होता जा रहा है। हमें उस पूजा पाठ में ज़रूर जाना है। अब ये फटाफट से सभी लोग तैयार हुए, यहाँ से उसके घर पहुँचे। पहुँचने के बाद मम्मी पापा तो अंदर आ गए, उनका स्वागत हुआ, welcome हुआ। पंकज बहुत खुश है कि परिवार के साथ आया है।
लेकिन अनुराग अंदर नहीं आ रहा था, वो दरवाजे के बाहर ही खड़ा था। इनके पिता आए, पंकज के पिता, और कहते हैं कि कहाँ है अनुराग, कौन, एक बार बेटे को दिखा जरा। उन्होंने कहा पापा गेट के बाहर खड़ा है और वो कह रहा है कि मेरा जी खराब हो रहा है, मेरा मन नहीं है, मुझे भूख लग रही है, मैं कहीं बाजार में जाके कुछ खा कर आऊँगा। अंदर नहीं आ रहा है और बाहर ही ऐसे ही घूम रहा था, इधर उधर टहल रहा था। उन्होंने कहा एक बार शक्ल देखने दे मुझे। अनुराग को जाकर आवाज़ दी और उन्होंने अनुराग ना बोलकर ऐसे ही आवाज़ दी, हाँ बेटा, ओ बेटा। जैसे ही ऐसे आवाज़ दी तो उसने पलट कर देखा। इनके पापा को देखकर वो एकदम इस तरह से मुड़ गया, मतलब चेहरा आंखें से आंखें नहीं मिला रहा है। उसके पापा ने कहा इस पे तो बहुत भयानक कर रखा है, इस, इसको तू मेहंदीपुर बालाजी छोड़ किसी भी मंदिर नहीं ले जा पाएगा। आप अपने बेटे को इस तरह से कब से देख रहे हो? उन्होंने कहा कि जी एक ही दिन हुआ है, कल कुछ अजीब तरीके से बात कर रहा था और अभी घर में आने से पहले ये कुछ दाल चावल चीज़ें लेकर आया है। तो इनके पापा हंसने लगे, पंकज के पापा। पंकज ने कहा कि आप इस तरह से क्यों हंस रहे हो, क्या हुआ है? ये जो बेटा तुम इवेंट ऑर्गेनाइज का काम कर रहे हो यहाँ बंद हो गया। पापा कैसी बातें कर रहे हो? हाँ बेटा ये लड़का नहीं करेगा, ठीक है, और करना तो ये चाहता है लेकिन जो इस पर हावी है ना वो नहीं करने देगा कोई भी काम। और ये अभी कोई नौकरी कर रहा है तो वो भी छोड़ देगा, ये सिर्फ घर में रहेगा। और जो इस पर दिख रहा है ना मुझे, वो ग्यारह दिन का होता है। ग्यारह दिन में उसके पैर जब ज़मीन पर छू जाएंगे, मतलब ये कह सकते हैं कि इस दुनिया से चला जाएगा। अब इतना सुनते ही माता पिता एकदम फूट फूट कर रोने लगे, आप क्या बोल रहे हो, कुछ समझाओगे? तो उन्होंने जो बताया वैसे ही मैं बता रहा हूँ कि एक तरह का प्रेत है जो कि इसके कंधे पर है, ठीक है। कुछ कुछ समय बाद वो जो जो चीज़ें मांगेगा, जिस जिसके लिए ये जो जो पड़ेगा, वो धीरे धीरे उसके पैर, उसके पंजे ज़मीन की तरफ बढ़ने शुरू होते हैं। और ये ग्यारह दिन का समय होता है। ग्यारह दिन के भीतर अगर आप किसी भी भगत से, मौलवी से, या कहीं भी जहाँ पर आपको लगता है कि उतारा पॉसिबल है, वहाँ जाते हो और करवाते हो, तो इसे रोक सकते हो, इसे इसके पीठ से उतार सकते हो। तुमने ध्यान से देखा है कि थोड़ा सा झुक कर भी चल रहा है, आपका लड़का ऐसे ही चलता था? उन्होंने कहा नहीं, ये परिवर्तन धीरे धीरे इसमें होते जा रहे हैं, हम क्या करें कुछ नहीं समझ आ रहा। आप कहो तो किसी अस्पताल, हड्डी के डॉक्टर के पास या किसी पे। उन्होंने कहा आप समझ नहीं रहे क्या, किसी की भी डॉक्टरी रिपोर्ट में कुछ नहीं आएगा। इसके कंधे पर जो वजन बढ़ रहा है, क्योंकि मैं ऐसे परिवार से हूं कि इन्हें साफ देख सकता हूं, हम पर आशीर्वाद है, इस लड़के को आप घर में अंदर बैठाकर दिखाओ। पूजा में अभी हमने शुरुआत नहीं करी है, हम सोच रहे थे कि ये पूजा पाठ में एक बार बैठ जाएगा, ये घर में नहीं आया हमारे। मम्मी पापा ने बहुत जोर दे दिया, दुनिया भर की कसम दे दी, लेकिन लड़के के मजाल है जो घर में आ जाए। वो घर से कहीं जा भी नहीं रहा था। पता है वो क्या कर रहा था?
इनके पिता ने बताया पंकज पर वो कुछ पढ़ रहा है, यानी अपने एक साथी को पंकज के कंधे पर बैठाने वाला है ये। कौन अपने साथी को? जो अनुराग के कंधे पर है, जिसके पैर धीरे धीरे जमीन की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन पंकज पर होना थोड़ा मुश्किल है, थोड़ा नहीं बहुत मुश्किल है, क्योंकि जिस घर पर हनुमान जी की गदा ने अपना आशीर्वाद रखा हुआ हो, ये भूत प्रेत राक्षस या इस प्रजाति का कोई भी जो अपने आप को समझे कि मैं बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हूँ, हनुमान जी की गदा पार करके घर में नहीं आ सकता। वो लड़का घर नहीं आया। इनके पिता ने कहा कि आपको सिर्फ एक ही जगह बता रहा हूँ, मेहंदीपुर बालाजी होकर आना बहुत ज़रूरी है और तीन दिन के भीतर। अगर आप नहीं जा पाए तो बस मुझे बता दीजिएगा, चौथे पांचवें दिन मैं कोशिश करूंगा यहाँ से मैं जो बनाकर दूंगा आप अपने बच्चे को पहना देना, हाथ में गले में, जैसा आपको उचित लगता है। इनके पापा हाथ जोड़ने लग गए, मतलब अनुराग के पापा हाथ जोड़ रहे थे, तो जो पंकज के पापा हैं उन्होंने एकदम उनके दोनों हाथ पकड़ लिए और कह दिया कि मेरे बेटे जैसा ही है ये भी, आप निश्चिंत रहो, जैसे पंकज है ऐसे अनुराग है। लेकिन हाँ, हम इतने बुरे इसके लिए बन जाएंगे कि कभी भी ज़िंदगी में मेरे बेटे से मतलब नहीं रखेगा, क्योंकि पंकज इससे जब भी मिलेगा इसको ऐसा लगेगा कि मैंने ही भेजा है, मैं ही काम करवा रहा हूँ, मैं उतारा करवा रहा हूँ, और ये लड़का कहीं घूमने भी नहीं जाएगा। जो इनके प्लान बन रहे थे जब तक इस पर नहीं था, लेकिन उसके बाद बना है। जो इसने मना किया ना कि मैं यहाँ भी नहीं जाऊँगा, मैं वहाँ भी नहीं जाऊँगा, मंदिर नहीं जाऊँगा। आपका बेटा कहीं गया था, घर में कोई आया था? तो उन्होंने कहा कि हमें ऐसे तो ध्यान नहीं, और बेटा कहीं गया हो तो पता नहीं, इस पर क्या है। उन्होंने कहा एक बार इसे बुलाओ, इसे पानी देना जरा। इसे एक पानी का गिलास दिया, इसने थोड़ा सा पानी पिया, गिलास वापस लिया। तो इनके पिताजी ने इतना छोटा जैसे कुल्हड़ होता है ना, ऐसे में उस पानी को डालकर कुछ देखा। कहते हैं इन्होंने किसी की बला सिर पर ले ली है, किसी जगह इनका पैर पड़ा है, पहली बात। दूसरी बात, जो है वो गलती से इसी के नाम का था। मतलब कि मैं आपको कैसे समझाऊं, एक अनुराग नाम के लड़के पर किसी ने टोटका करा, बाई चांस की बात है कि उस तक पहुंचने से पहले ये जो अनुराग है ये उधर आ गया, समझ गए। इसकी कोई गलती नहीं थी, ऐसे कोई इसने गलत चीज़ खाई नहीं थी। हाँ, टोटके पर पैर पड़ा था और सात दिन के भीतर ये कुछ अजीब हरकतें शुरू कर देगा और आपको तीन दिन के अंदर इसे कहीं ले जाओगे तो सही रहेगा, और अगर इस पर हावी हो गया और उसके पैर बढ़ने शुरू हो गए और ज़मीन से छू गए तो दिक्कतें हो जाएंगी। आपके घर में और कौन कौन है? बताया बेटा है, छोटी बेटी है, उनको कहीं और भेज दो, घर में सिर्फ आप तीन होने चाहिए।
ठीक है, हमें और क्या करना है? तो उन्होंने कहा कि आप अभी घर जाओ, अभी आरती होगी, पूजा पाठ होगा, अभी पाठ के बाद आप लोग प्रसाद लेकर घर जाना सीधा। और ये घर में जाने के बाद ना बाहर निकलेगा ही नहीं, तो निश्चिंत रहो कि दरवाज़ा खुला है, कहीं बाहर ना निकल जाए, ये नहीं जाएगा, वो घर पर ही खेल दिखाते हैं सारे। और आपने ध्यान से देखा इसके चेहरे वगैरह पर कहीं पर कोई निशान आया हो? उन्होंने कहा नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं था। कह रहा ठीक है, बस ध्यान रखना। और वो लड़का वास्तव में इस तरह से झुक कर चल रहा था, नॉर्मल सीधा चलता चलता एकदम से झुक कर चलना शुरू हो गया। इनके घर में आरती हुई, पूजा पाठ हुआ। एक बार बीच में पंकज बाहर देखने गया था कि कहाँ है, तो वो कहीं भी नहीं दिख रहा था, ना जाने कहाँ चला गया था। पाठ हुआ, प्रसाद बटा, उसके बाद ये दोनों अपने घर जाने के लिए चले, अनुराग के माता पिता। पंकज ने कहा कि एक बार मैं आपसे मिलने ज़रूर आऊँगा घर पर, और आज ही शाम को आऊँगा, आप निश्चिंत रहिएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मेरा दोस्त है, इसके लिए मैं मायने नहीं रखता, लेकिन मेरे लिए ये बहुत मायने रखता है। मैं अभी फ़िलहाल कोई इवेंट नहीं पकड़ूंगा जब तक मेरा दोस्त ठीक नहीं होता। पंकज के घर वाले और पंकज ये इस फैमिली को सपोर्ट कर रहे हैं कि आप निश्चिंत रहना, डरना नहीं, ये आपको कितना भी डराए कुछ भी करे, बस इसके साथ रहना, डरना मत। और इधर उधर ये झोला छाप पर जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं आप गलती से गलत जगह चले गए तो पैसे ही लगते रहते हैं, आराम नहीं मिलता है। उन्होंने कहा नहीं, हमें तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता, हम क्या करें। उन्होंने कहा आप परेशान मत हो, बस अब सीधा घर जाओ। जब ये लोग बाहर आए तो वो बाहर ही अपनी मोटरसाइकिल पे बैठा हुआ था। जब तक पार्ट हुआ कहाँ गया किसी को नहीं पता, और आज तक नहीं पता कहाँ गायब हो गया था ये। ये सब लोग घर पर आए। घर पर आने के बाद वो सीधा अपने कमरे में गया, दरवाज़ा बंद करा और चीज़ें मतलब फेंकने लग गया। कभी कुछ फेंक के ज़मीन पे, आवाज़ आ रही थी बाहर माता पिता को, वो बहुत ज़्यादा डर रहे थे। एक बहुत बड़ी लकड़ी की अलमारी थी इनके घर में, उसी के कमरे में। उसको जैसे कि अगर हम तीन चार लोग मिलकर हिलाएं सरकाएं उसे, तब जाके पॉसिबल है। उसने वो दरवाजे से लगा दी, मतलब खींच कर एक कोने से दूसरे कोने तक लाया और दरवाजे के पास लगा दी कि दरवाज़ा खुल ही नहीं सकता। माँ ने दरवाज़ा नॉक करा तो वो अंदर से हंस रहा है, और पंकज तो है ही, इसके साथ एक और आवाज़ है, और ये नॉर्मल नहीं थी। हाँ, डरावनी आवाज़, जैसे इन्होंने पिक्चरों में कभी गलती से भूत प्रेत की हंसी सुन ली हो, उस तरह की हंसी कहते हैं माता पिता। ये अपने घर के बैक साइड में गए, उसकी जो खिड़की है उसके माध्यम से देखने की कोशिश करी तो पहला इन्हें सबसे अजीब बात क्या लगी कि जो अलमारी इस तरफ थी वो उस दरवाजे से चिपकाकर इसने कैसे खड़ी कर दी, अकेले हिल नहीं सकती अलमारी। और वो इसलिए किया था कि माता पिता घर में अंदर आ ही नहीं सकते, दरवाज़ा बिल्कुल बंद हो गया, अब खुलेगा नहीं। दूसरा, वो कमरे में बहुत बेचैन इधर उधर घूम रहा था। बाहर से जो धूप इस कमरे में आ रही थी, उस रोशनी में इसके यहाँ पीठ के ऊपर ऐसे लगा जैसे कभी कभी हम हेलमेट रख लेते हैं ना, जैसे बात कर रहे हैं किसी से, हमने हेलमेट उतारा और इस तरह से उसकी तनी पकड़ ली और ऐसे रखा हुआ है, तो शेडो जो बनेगा, जो परछाई बनेगी।
ऐसे बन रही है। ये देखकर माँ बहुत तेज डर गई। उन्होंने कहा वो भाई साहब ने ठीक कहा है कि इसके पीठ पर कोई है, आप ध्यान से देखो, इसकी जब चलते हुए परछाई बन रही है, ऐसा लग रहा है इसके पीठ पर कोई बैठा है। अब पिता ने जैसे ही ये चीज़ देखी ना, वो सीधा घर में आए। आने के बाद पंकज को फ़ोन किया कि बेटा आपके पापा से बात करनी है। उन्होंने कहा मैं बात कर रहा हूँ। बताया कि उसने अपने कमरे में अपने आप को बंद कर लिया है। दूसरा, बराबर में वो जो अलमारी है जिसे हम तीन चार लोग मिलकर नहीं ला सकते, उस अलमारी को दरवाजे से लगा दिया, दरवाज़ा खोल नहीं सकता। हमें बड़ी चिंता हो रही है हमारे बेटे के साथ वो कोई जो प्रेत है गलत ना कर दे, हम अपने बच्चे के लिए क्या करें। उन्होंने कहा आपसे वो थोड़ा सा दूर दूर रहेगा ये तो मुझे पता था, लेकिन वो जो कर रहा है वो बहुत भयानक है और हो सकता है कि मैं गलत हूँ। आप गलत हैं मतलब आपको क्या लगता है मेरे बेटे पे कोई भूत प्रेत नहीं है? उन्होंने कहा नहीं, आपके बेटे पे ग्यारह दिन का समय नहीं है, ये जो कर रहा है ये तो सातवें आठवें दिन से शुरू होता है, यानी आपके बेटे पे बहुत पहले से कुछ है, उसने अब जाके अपना असर दिखाना शुरू करा है। हम क्या करें अपने बच्चे के लिए बताइए। मैंने आपको धागा दिया था, आपने धागा उसे पहनाया? उन्होंने कहा नहीं, धागा नहीं पहनाया। पंकज के पिता ने कहा कि आप एक पानी की बोतल लो, उसके अंदर तीन चुटकी इसका नाम लेकर, अपने बेटे का नाम लेकर सिंदूर छोड़ दो, ठीक है, और एक हल्दी, जो कच्ची हल्दी होती है, वो दोनों दरवाजे, मतलब उसी दरवाजे के दोनों कॉर्नर पर रख दो, और वो जो पानी है जिसमें आपने सिंदूर के तीन चुटकी डाली है, उसे उस दरवाजे के नीचे से कमरे के अंदर बहा दो। इससे क्या क्या होगा, हमारे बेटे पर कुछ गलत तो नहीं हो जाएगा? हमने देखो इन चीज़ों में कभी विश्वास नहीं किया, लेकिन अब हमारे घर में हो रहा है। उन्होंने कहा जो बता रहा हूँ वो जल्दी करो और आप निश्चिंत रहो कि हम आपको कुछ गलत बताएंगे, जो हमें सही लग रहा है आपके लिए, क्योंकि हमने बहुत ऐसे अनुभव देखे हैं। हम वहाँ आ सकते ना घर तो ज़रूर कर देते, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ इसके बाद दरवाज़ा एक मिनट के भीतर खुल जाएगा, आपका बेटा आपके सामने होगा। इन्होंने जैसे ये सुना फटाफट से एक पानी की बोतल लाए, इन्होंने तीन उसमें चुटकी सिंदूर डाला, दरवाजे पर दो, एक इधर एक इधर हल्दी रखी, कच्ची हल्दी जो होती है, और पानी दरवाजे के नीचे से बहा दिया। जैसे हुआ अंदर चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी। इसमें एक महिला के चीखने की भी आवाज़ आई है। माँ थरथर कांप रही है इस घर में, और जो पिता है वो समझ ही नहीं पा रहा कि ये क्या करूं अपने बेटे के लिए मैं। इस तरह का चीखना चिल्लाना सुना तो इनके गेट पर दो तीन लोग, आसपास के लोग आ गए, मतलब बहन जी क्या हुआ, भाई साहब सब कुछ ठीक तो है आपके घर में, क्या हुआ, कौन चिल्लाया था? तो वो बता रहे थे कि नहीं नहीं सब कुछ ठीक है और आप सब जाइए। उन्होंने कहा नहीं, अगर कोई परेशानी है तो बताओ।
हम आसपास के लोग ऐसा नहीं है कि आपसे दूर हैं, एक ही परिवार है, बताइए। और ये वास्तव में बहुत मिलनसार थे, एक दूसरे की हारी बीमारी में, परेशानी में साथ खड़े होते थे। इनके पिता ने रोते रोते अपनी सारी बातें बता दी। यहाँ पहले लोग मदद के लिए चार पांच थे, अब पच्चीस तीस हो गए। हर किसी ने बढ़ चढ़कर इनकी मदद करने के लिए मतलब इस दरवाजे से अंदर एंट्री ली कि भाई इनके साथ तो बहुत गड़बड़ हो रही है, गलत हो रहा है और भूत प्रेत वाली बात हो रही है, बच्चे को कंट्रोल करना है और मंदिर लेकर जाना है, बस इतना ही पता था सबको। क्योंकि कैसे मदद करनी है, कैसे उसे शांत करना है, इसके जो ऊपर क्या कहते हैं प्रेत है उसे कैसे उतारा जाएगा, किसी को आइडिया नहीं है। बस इतना पता है कि हाँ बालाजी के पास लेकर जाना है, कैसे नहीं पता। दरवाज़ा खोलकर सभी लोग जब अंदर आए तो आगे सबसे माता पिता चल रहे थे। वो अपने कमरे से जैसे ही गैलरी में आए, मतलब जो कॉरिडोर था उसमें आए, तो उसमें वो ज़मीन पर बैठा हुआ है, उसके चेहरे पर पूरे पर वो पानी लग रहा है, सिंदूर वाला पानी जो अंदर फेंका था। और इन दोनों को बहुत गुस्से में घूर घूर के देख रहा था और आगे शर्ट वगैरह सब उसकी उस पानी में हो रही है। यानी उसने जैसे ही वो पानी डाला ना माता पिता ने, ज़मीन से नीचे से झुककर देखा था कि कौन है, और जिसने ये चीज़ की है उसे परेशान और दंड देने के लिए इस कमरे से बाहर आया था, लेकिन कोई मिला नहीं। इन दोनों को देखकर अपने माता पिता को घुर्रा रहा था। चार पांच लड़के आए, थोड़ी अच्छी खासी पर्सनैलिटी वाले, इसके दोनों हाथ पकड़कर इसे बाहर वाले कमरे में लेकर आए और माता पिता ने फोन करा पंकज के घर। उन्होंने जैसे ही ये बात सुनी कि वो इस तरह से रिएक्ट कर रहा है, उन्होंने कहा कि ठीक है, अब जो होगा देखा जाएगा, मैं घर आ रहा हूँ आपके, आप मुझे सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे का समय दो, आधे घंटे तक ना वो घर से बाहर जाए और ना अपने कमरे में जाए, आप बस उसे थामे रहो। ठीक है जी। यहाँ एक महिला भी आई हुई थी, वो इनके इस एरिया की नहीं है, इन्हें अच्छे से ध्यान है। उसके मतलब वेशभूषा कुछ अलग सी थी, सिर से लेके पैर तक, मतलब उसने काले कलर का सिर पर कुछ पटका सा बांध रखा था, काले कलर का पठानी सूट जो होता है उस तरह का पहन रखा था, और जो चुनरी वगैरह है या हाथों में जो उसके इतने सारे कड़े थे, अंगूठियां थी, सब कुछ मतलब देखकर प्रॉपर बोल सकते हैं कि जैसे फिल्मी तांत्रिक होते हैं ना, जो पिक्चरों में दिखाए जाते हैं, उस तरह की देखने में लग रही थी। किसी की उन पर नजर नहीं पड़ी थी क्योंकि सब लोग ध्यान दे रहे थे अनुराग पर, उसके माता पिता पर। वो एकदम बोलती है कि अरे तुम सब क्यों परेशान हो रहे हो, किसी को स्थान देना कोई गलत बात है, इस लड़के को अच्छे से नहला धुला कर बैठाओ, अच्छे कपड़े पहनाओ। अब जैसे ही ये सब कुछ बोला ना तो सबने उस औरत की तरफ देखा, आधे से ज्यादा लोग उसे देखकर डर गए। इतनी बड़ी बड़ी आंखें और मतलब चेहरे पर अजीब से तरीके से आ, क्या मेकअप कर रखा था, लेकिन वो देखने में साधारण नहीं थी। आप कौन हो, आप घर में कैसे आए? उन्होंने कहा अरे मदद के लिए सब लोग आ रहे थे तो मैं भी आ गई, तुम भी तो मदद कर रहे हो इस लड़के की, तो मैं जिसको जानती हूँ मैं उसकी मदद करूंगी। किसको जानती हूँ मतलब? और इस बच्चे को नए कपड़े पहनाओ।
लड्डू खाएगा? अब जैसे ही इसने बोला, उसने इशारा करा कि हाँ खाना है। हम्म, यहाँ आसपास कोई मिठाई की दुकान है तो लाओ इसके लिए जरा। आठ दस तरह की मिठाइयाँ मिक्स करवाकर सवा किलो मिठाई लेकर आओ। इनके माँ जो अनुराग की हैं वो उनके सामने आई, हाथ जोड़कर कहती हैं कि दीदी आप कुछ मदद कर दो, दीदी आप ठीक कर दोगी मेरे बेटे को। अरे हाँ मैं इसीलिए आई हूँ, बिल्कुल ठीक कर दूंगी इसे, कोई परेशानी नहीं होगी। आप में से कोई मदद करना चाहता है तो ले आओ जाके सवा किलो कोई मिठाई। हाँ हाँ हम मदद करेंगे, हमारे बेटे जैसा है, आप यहीं रुकिए। जिसको घर से बाहर करना था उसे उसके सामने बिठाकर स्थान दे दिया। जब ये इसके सामने बैठी हैं, इन्होंने बच्चे के सिर पर दो बार हाथ फेर दिया। वो एकदम नॉर्मल, एकदम शांत। जो आसपास के लोगों ने हाथ पकड़ रखा था वो भी छोड़ दिए। ये चुपचाप ऐसे बैठा हुआ था और धीरे धीरे मतलब इसके चेहरे की जो वो है ना स्माइल, वो वापस आ रही थी। माता पिता को लग रहा था कि ये तो नॉर्मल हो रहा है बिल्कुल, और ये जो दीदी हैं ये भगवान का रूप बनकर आई हैं, ये किसी और की मदद के लिए आई थी। और ग्यारह दिन छोड़िए, ग्यारह मिनट वाला खेल होने वाला था अभी। इन्होंने सबसे कहा कि अब ये बिल्कुल ठीक है, आप सब अपने घर जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आप जाओ। जैसे ही कोई एक जाने वाला था तभी जो इनके माता पिता हैं ना अनुराग के, उन्होंने सबसे हाथ जोड़कर कहा कि आप सब यहीं रहो जब तक वो भाई साहब नहीं आते, मेरे को आप सबकी जरूरत है, आप कहीं मत जाओ। जब इस तरह से कोई मदद मांग रहा हो ना तो किसी के कदम नहीं बढ़ते घर लौटने के, सब उनके लिए वहीं खड़े हो गए। इसने गुस्से में बोला कि तुम्हारी समझ नहीं आती है, जब ये लड़का बिल्कुल ठीक है तो क्यों खड़े हो यहां सारे, जाते क्यों नहीं हो? एक औरत बोली कि बहन जी पहली बात आप चिल्लाकर बात मत करो, हमें सबको सुनाई देता है, और ये बताना कि तुम रहती कहाँ हो। मैं क्यों, मैं इसकी मदद कर रही हूं, इतना काफी नहीं है? उन्होंने कहा काफी नहीं है, क्योंकि हमने आपको कभी देखा नहीं है, हमारी सोसाइटी में, हमारे मंदिर में, किसी भजन कीर्तन में कहीं भी नहीं देखा, रहती कहाँ हो? मैं अपनी जगह अपना स्थान नहीं बताती। तो तुम्हें यहां का पता किसने दे दिया? ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है मेरे से। तभी इतनी बात हो रही थी, वो जो मिठाई लेने गए थे भाई साहब वो आ गए। वो दरवाजे पर ही थे और उतने में पंकज और उसके पापा भी आ गए। उन्होंने भारी रोक दिया कि ये क्या है भाई साहब, जिस घर पर ऐसी बाधा चल रही हो आप ये क्या लाए हो? उन्होंने कहा वो जो दीदी आई हैं उन्होंने मिठाई मंगाई है। दीदी आई है, एक मिनट, मिठाई को आप भारी रखो। पंकज एक काम कर, ये भाई साहब के साथ ही रुको, मैं अंदर जाऊंगा। लेकिन मैं तो उनकी सिर्फ मदद कर रहा था। हाँ हाँ आप परेशान मत हो। ये अंदर आए, दरवाजे पर खड़े हुए थे भाई साहब।
और लोगों का ये कहना है कि जो परछाई बनी उनके वहां पर खड़े होने की वजह से, देखिए मैं हर किसी की बात पर भरोसा करता हूं, आपको पता है। लोगों का ये कहना है कि ये जो पंकज के पिता आकर खड़े हुए, क्योंकि धूप पड़ रही थी और उनकी परछाई कमरे में बनी, वो परछाई कुछ अलग थी, बिल्कुल अलग थी। उनकी परछाई जो बननी चाहिए, बनने की जगह सिर्फ एक बॉल की परछाई देखी थी लोगों ने, और ये बॉल नहीं, ये गदा था, और वो भी कुछ सेकंड के लिए जो लोगों ने महसूस करा। वो औरत एकदम, जो यहाँ दीदी मदद कर रही थी, खड़ी होकर क्या कहती है कि इस आदमी को घर से बाहर कर पहले तो ये तुम्हारे बेटे को जिंदा नहीं रहने देगा, इस लड़के को आदमी को बाहर कर। उन्होंने कहा नहीं, ये हमारी मदद के लिए है, एक काम करिए आप जाइए। तो औरत हंसने लगी, हंसते हंसते अपने हाथों को इस तरह से करने लगी। जो पंकज के पापा हैं वो कहते हैं कि आप अपने बेटे के आसपास से खड़े हो जाओ, इस तरफ खड़े हो जाओ, जो मैं देख रहा हूं ऐसा पहली बार देख रहा हूं, ये सब मत कर। तो उसने कहा कि नहीं, अब तो मैं जिस काम को आई थी वो तो कर ही दूं। उन्होंने इस तरह से हाथ को जब करना शुरू करा तो यहाँ पर पंकज के पापा ने बाकी सभी से कहा कि आप सब दरवाजे से बाहर आ जाओ, क्योंकि औरत हो सकता है कि इस पर से एकदम से कहीं और स्थान ना दे दे, आप चलो, ये जो आया है इस पर ये यही है करने वाली, और ये किसी की मदद करने के लिए नहीं आई थी, ये तांत्रिक है औरत। इतना सुनते के साथ ही आधे से ज़्यादा लोग कमरे से बाहर, माता पिता डर रहे हैं। उसके चेहरे को देखकर वास्तव में तरस भी आ रहा है और डर भी लग रहा है, जो इसकी हालत हो रही है अनुराग की। जो अनुराग के पापा है ना, इन्होंने ये चीज़ बताई थी कि हम ना ध्यान नहीं दे रहे थे, वो बस अपने चेहरे के आसपास इस तरह से हाथ रख रहा था। जब ये सब कुछ हो गया ना तो उसकी पलकें भी खिंची हुई थी, एक भी बाल नहीं था, उसकी आईब्रोज वगैरह सब बाल खींच चुका था वो। यहाँ से यहाँ तक की जो कलमें हैं, भाई आप अपना बाल ना खींच के देखना, पता पड़ जाएगी। ऐसे वो अपने आप को भेंट चढ़ा रहा था। उसने अपने हाथों को इस तरह से जब करना शुरू करा औरत ने, और ये सब हुआ, जो पंकज के पापा हैं उन्होंने सभी को घर के बाहर करा। उस औरत ने घर में इनके छाप लगाई हाथ, और जब छाप लगाने के बाद इसने वहां पर उस कमरे में कुछ बोलना शुरू करा, अपने झोले में से कुछ निकाल कर इस तरह से करना शुरू करा। ये जो दूसरे भाई साहब हैं जो आए थे, जिन पर हाथ है, इन्होंने हनुमान चालीसा शुरू करी। और हनुमान चालीसा में मैं कई बार बोल चुका हूं, इतनी पावर होती है कि भूत प्रेत जगह ढूंढते हैं कि कौन सी जगह से बाहर निकले और भागे यहां से। लेकिन जो कर रहा है, अगर वो इस तरह का कोई भगत है तो ये हनुमान चालीसा में बहुत बहुत ज्यादा पावर आ जाती है।
उस महिला से कहते हैं कि तू घर से बाहर चली जा, वरना जितनी भी तूने पूजा पाठ करी होगी अभी तक सारी विफल हो जाएगी, सब बेकार हो जाएगी। ये जो महिला है इसके मम्मी पापा को देखकर इशारे से बोलती है कि यहाँ से निकल जाओ, लेकिन वो जा नहीं रहे थे क्योंकि उन्हें एक सपोर्ट में भाई साहब मिले हैं जो कि मदद कर रहे हैं। वो कुछ पढ़ रहे थे, कुछ मंत्र उच्चारण कर रहे थे। बस इनके पास एक छोटा सा तुलसी का पत्ता था जो ये लाए थे या पढ़कर लाए थे या इस बच्चे को देने को था। उसके पास तक आए, उस औरत को देखते हैं कि हाँ वो अपना पढ़ने में लग रही है, करने में लग रही है, कमरे से बाहर नहीं जा रही है, दीवार की तरफ चेहरा करके दीवार को इस तरह से कुछ बना रही है, पता नहीं क्या कर रही थी जो भी था उसका। इन्होंने उसके पास आकर कहा, बेटा मुंह खोल, खाने की चीज़ है, बहुत अच्छी मिठाई लाया हूँ। उसने जब मुंह खोला तो आवाज़ वास्तव में आ रही थी और दो लोगों की आ रही थी। इन्होंने इसके जीभ पर तुलसी का पत्ता रख दिया। इसने मुंह बंद नहीं किया और हंसने लगा। ये चीज इन्हें भी उम्मीद नहीं थी कि ऐसी हो सकती है कि ये क्या कर रहा है। बेटा निकल जाए इसे। अब वो सिर्फ हंस रहा है और इशारा कर रहा है ना। वो औरत जो है वो खड़ी खड़ी हंस रही है। उसने अपने थैले में से पता नहीं क्या, जैसे भभूत सी होती है, ऐसा कुछ निकाला और इनके कमरे में जब छिड़कने वाली थी, भाई साहब ने हाथ पकड़ लिया। कहते हैं कि अब यहां से तुरंत तू घर के अगर बाहर चली गई तो, तो ठीक है, वरना जिसको तूने इस पर बैठा रखा है उसे और तुझे और तेरी विद्या को सबको यहीं दाब दूंगा। जा, आखिरी समय दे रहा हूं। लेकिन वो सिर्फ हंसे जा रही औरत कि अरे तेरे जैसे पता नहीं कितने आए और कितने चले गए, तुम क्या ही कर लोगे, इतना कुछ जानती हूँ। और जो सामने वाला है ये तो ग्यारह दिन छोड़ अभी ग्यारह मिनट के अंदर मेरे साथ जाएगा। ये लड़का मुंह बंद नहीं कर रहा था और लेट गया। इसने इस तरह से करवट कर रखी थी और मुंह खुला हुआ था और जीभ बाहर कर दी कि जो तूने दिया है ये ये अपने पास ही रख, मुझे ज़रूरत नहीं है। इनका ये कहना था कि हम उसको तुलसी को पत्ते को पकड़ के उसके गले में अंदर और कर सकते थे, लेकिन छू नहीं सकते थे उसे। इन्होंने घर में कहा कि एक पानी की बोतल देना फटाफट से। पानी की बोतल लाए गए, उसे जब पानी दिया लड़का बिल्कुल शांत हो गया। जैसे ही अनुराग बिल्कुल शांत हुआ, इसका मुंह बंद हुआ, वो औरत ने इनका नाम लिया, पंकज के पापा का नाम लिया। वो एकदम पलटकर उसे देखते हैं कि अच्छा नाम पूछ लिया मेरा, कि तुझे पता चल जाएगा कि मैं कौन हूं, जो तू बीच में आया और तूने ये सब करा। क्या मैंने इसके लिए पढ़ा था? ये खुद लाया था, और जब ये उसकी मदद कर रहा है तो तुम जैसे लोगों को बीच में आने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। तुझे क्या लगता है कि मैं यहां थम जाऊंगी, रुक जाऊंगी? अब इसके साथ तेरे और तेरे परिवार की भी बात आएगी। उन्होंने कहा तुम पे जो होता हो कर लेना, अभी फिलहाल कमरे से घर से बाहर।
बाहर जाने के बाद कुछ होगा नहीं क्या? तू जानता नहीं है मेरे पास क्या क्या है। जैसे ही इन्होंने अपना हाथ दिखाया तो इसमें इसकी पलक और इसके कुछ बाल थे। सबने ये चीज़ देखी है, कैसे हुआ कुछ नहीं पता। और मैं तो कह रहा हूँ क्योंकि हनुमान जी के भगत हैं, इनके घर पर आशीर्वाद है, इनके पापा ने सिद्धि कर रखी है, तो इन पर ये वाली पाप, मतलब मैं तो ये मानता हूँ ये छोटी सी पावर है इनके लिए। जैसे ही उस औरत ने ये बाल दिखाए तभी पंकज के पिता हंसने लगे, अरे क्या दिखा रही है, कुछ है ही नहीं तेरे हाथ में। अब उसने जब अपना हाथ देखा तो वास्तव में पहले थे अब नहीं है। अब वो अपने दोनों हाथों को देख रही है, ज़मीन देख रही है, परेशान हो रही है। और ये भाई साहब सीधा इसे बोलते हैं कि तू किसके सामने खड़ी है, तुझे पता है। अब ये औरत ना पहले तो कॉन्फिडेंटली बोल रही थी कि मैं दिखाऊंगी क्या कर सकती हूँ, लेकिन अब ये बस यहाँ से बाहर निकलना चाहती है। भाई साहब ने इसकी तरफ हाथ जोड़कर बोला, आखिरी बार मेरी तरफ से और बालाजी की तरफ से तेरे को मौका दे रहे हैं कि घर से अभी चली जा, वरना तेरी सारी जितनी पड़ी पढ़ाई है यहीं दब जाएगी, जा। वो औरत उसके बाद कभी किसी को दिखी नहीं। ये जो लड़का है इसे डेढ़ दिन बाद होश आया था, ठीक है। और ये नींद से में ही रहा जब तक ये मेहंदीपुर बालाजी गए हैं, नींद में ही था। वहाँ से जब आ गए तब भी नींद में ही था और फिर घर आकर सो गया। उसके डेढ़ एक दिन बाद इन्हें प्रॉपर एक होश आया और इन्होंने जो जो चीज़ बताई, इन्होंने बताया मुझे आसपास मतलब बहुत सारे कलर दिख रहे थे, इस तरह के गोले बन रहे थे, पूरी तरफ अंधेरा था जहां मैं था, मतलब जहां ये खड़े हुए थे। कैसे बताऊं आपको कि जितने वक्त इन्हें ये नींद का हिसाब किताब रहा ना, उतने वक्त कहते हैं कि मैं एक काले से कुएं में हूं और आसपास एक कलर्ड रेनबो टाइप का बनता जा रहा था। और जो रेनबो बना रहा था ना, ये एक आदमी था जिसका सिर्फ एक हाथ है और बहुत बड़े बड़े दांत, अजीब सा चेहरा, और वो उसने कुछ पेन या पेंसिल सी कुछ पकड़ रखी है और वो मेरे चारों तरफ गोला बना रहा है। और हाँ, मुझे वो देखकर बड़ा अच्छा लग रहा था और सब कुछ एकदम माहौल बढ़िया था। ऐसा लग रहा था ना जाने मैं फूलों के बीच में हूँ। जगह बहुत अच्छी थी, बस अंधेरा था और रेनबो वाले कलर थे। अब जितना जो बताया मुझे इस बारे में पता नहीं कि ये क्या चीज़ होती है और इसे क्या दिख रहा था, इसका क्या मतलब हुआ। लेकिन हाँ, अगर ईश्वर में विश्वास है और आपके साथ कोई ऐसा भगत है या कोई ऐसी परिवार का कोई भी ऐसा सदस्य है, तो आपको डरने घबराने की ज़रूरत नहीं, बस सही वक्त रहते उन्हें अपने तक आने दो। आज के अनुभव में इतना ही। कैसा लगा बताना जरूर। जितना जैसा जो बताया वैसा वो मैंने यहाँ से परोस दिया। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। धन्यवाद।